नमस्कार दोस्तों, सीखने सिखाने की इस महफिल में आप सबका स्वागत है। ये सेशन आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस सेशन में हम लोग करने वाले हैं पलंग तोड़ प्रैक्टिस। पलंग तोड़ प्रैक्टिस का मतलब दोस्तों ठंडी का दिन आने वाला है, पलंग पे बैठ करके तोड़ेंगे सारे प्रश्नों को। इस सेशन में हम लगाएंगे संधि के 90 महत्वपूर्ण प्रश्नों को और ये बेहद ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। यहीं से आपके परीक्षा में सारे के सारे क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, इसलिए ध्यान से सेशन को देखिए, सुनिए, समझिए और जितना हो सके उतना ज्यादा बार प्रैक्टिस करिए क्योंकि संधि से बहुत ज्यादा अंकों के प्रश्न आपके पेपर में पूछे जाते हैं। यदि आपका नसीब खराब रहा तो 4 अंक यहां से मिलने वाले हैं और यदि आपका नसीब अच्छा रहा दोस्तों तो 6 से 7 अंक कहीं नहीं जाने वाले। तो चलिए इस खूबसूरत से सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आपके सामने है दोस्तों कि संधि के कितने भेद हैं। तो संधि के भेद है दोस्तों 3, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो यहां पे टिक लगा लो, सी फॉर कटप्पा करेक्ट आंसर बनता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि यशोदा शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो यशोदा विसर्ग संधि से बनता है और इसका संधि विच्छेद होता है यशः plus the. Option number A correct answer बनता है, अपना टाइम आएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि संसार शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो संसार में व्यंजन संधि लगा हुआ है और इसका संधि विच्छेद होता है समधनसार, यानी कि अपना टाइम आएगा, करेक्ट आंसर बनता है दोस्तों। अगला प्रश्न आपके सामने है कि पौन शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो पौन शब्द का संधि विच्छेद दोस्तों होता है पो धन अन, पो धन अन। यहाँ ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है और यह है आयादि संधि का उदाहरण। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे, उद्योग शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? तो उद्योग में लगा है व्यंजन संधि और इसका संधि विच्छेद होता है उत धन योग। उत धन योग त के नीचे हलंत होना चाहिए, यानी कि बेबी को बेस पसंद है वाला ऑप्शन बिल्कुल सही बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, निराधार शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो निधन आधार, विसर्ग संधि लगा है दोस्तों, निधन आधार, यानी कि option number C, C for Kattappa correct answer बनता है। अगला प्रश्न देखिएगा आपके अपने स्क्रीन पे कि प्रातःकाल शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? प्रातःकाल का संधि विच्छेद जो दिख रहा है वही है, यानी कि प्रातः धन काल, प्रातः धन काल ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, तो ए वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि सुक्ति शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? सुक्ति शब्द का संधि विच्छेद होता है सुधन उक्ति, सु में छोटी उ की मात्रा लगी होगी और उ उक्ति में छोटा उ लगा होगा, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट दिखाई दे रहा है, बेबी को बेस्ट पसंद है दोस्तों। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे, यथेष्ट शब्द का संधि विच्छेद क्या है? यथाधन इष्ट, यथाधन इष्ट में यथेष्ट लगा है और ये गुण संधि का उदाहरण दोस्तों, यथाधन इष्ट, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, अपना टाइम आएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि संताप शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो समधन ताप, ऊपर अनुस्वार दिखाई दे दे तो समझ जाओ कि म का योग लगेगा, समधन ताप option number A correct answer बन जाता है दोस्तों। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि गिरीश शब्द का संधि विच्छेद क्या है? गिरीश शब्द का संधि विच्छेद गिरिधन ईश, गिरिधन ईश बराबर गिरीश, यहाँ पे option number A correct answer बनता है।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, यद्यपि शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो यदि धन अपि, यदि धन अपि बनेगा यद्यपि दोस्तों, और ये ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि सी फॉर कटप्पा बिल्कुल सही जवाब बन जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि शयन शब्द का संधि विच्छेद क्या है? शे धन अन दोस्तों, शे धन अन से बनता है शयन। तो देखो यहाँ पे शे धन अन कहाँ पे दिखाई दे रहा है? ऑप्शन नंबर सी पे, तो सी फॉर कटप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, अहंकार शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो ऊपर देखो अनुस्वार लगा है तो म का योग ढूंढो, अहम धनकार, अहम धनकार ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि B for Baahubali correct answer बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है कि संगठन शब्द का संधि विच्छेद क्या है? ऊपर अनुस्वार दिखते ही म ढूंढिएगा, सम प्लस गठन, यानी कि समधन गठन संगठन ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, अपना टाइम आएगा। अगला प्रश्न है कि मनोयोग शब्द का संधि विच्छेद क्या है? मनःधन योग, इसमें विसर्ग संधि लगा है दोस्तों, मनःधन योग, यानी कि option number D correct answer बनता है, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, सदैव शब्द का संधि विच्छेद क्या है? सदाधन एव, सदाधन एव से बनता है सदैव दोस्तों, ये ऑप्शन नंबर डी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि दिलवाले दुल्हनिया फिर से ले जाएंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि परमौषध शब्द का संधि विच्छेद क्या है? परम धन औषध, परम धन औषध से बनता है परमौषध दोस्तों, और ये ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि सी फॉर कटप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन पे कि उद्गम शब्द का संधि विच्छेद क्या है? उत धन गम, उत धन गम से बनता है उद्गम दोस्तों, त के नीचे हलंत लगा होगा, प्रथम वर्ण का तृतीय वर्ण में बदलाव होता है, व्यंजन संधि में हमने पढ़ा था। अगला प्रश्न है कि हिमालय शब्द का संधि विच्छेद क्या है? हिमधन आलय, हिमालय का संधि विच्छेद होता है दोस्तों हिमधन आलय, जो कि ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, यानी कि अपना टाइम आएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर बनता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आपके आंखों के सामने कि महोत्सव शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? महाधन उत्सव, और इसमें लगा हुआ है गुण संधि, महाधन उत्सव से बनता है महोत्सव, और ये ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, यानी कि अपना टाइम आएगा, बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न है कि इत्यादि शब्द का संधि विच्छेद क्या है? इति धन आदि, इति धन आदि से बनता है इत्यादि, और ये ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बेस पसंद है दोस्तों। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि गायक शब्द का संधि विच्छेद क्या है? गई धन अक, जब भी य के पहले आकार की मात्रा दिखे तो जिसमें आकार लगा उसके ऊपर ऐ की मात्रा लगा दो, गई धन अक, यानी कि option number B correct answer बनता है, बेबी को बेस पसंद है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि परमार्थ शब्द का संधि विच्छेद क्या है? परमधन अर्थ, परमार्थ का संधि विच्छेद दोस्तों होता है परमधन अर्थ, और ये परमधन अर्थ ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, और इसमें लगा हुआ दीर्घ संधि, अपना टाइम आएगा, सही जवाब। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि विद्यार्थी शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? विद्याधन अर्थी, और इसमें भी लगा दीर्घ संधि, विद्याधन अर्थी दोस्तों दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर बी पे, यानी कि बेबी को बेस पसंद है, बिल्कुल सही जवाब बन जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, ज्ञानोदय शब्द का संधि विच्छेद क्या है? ज्ञानधन उदय, ज्ञानधन उदय, इसमें दीर्घ संधि, सॉरी इसमें लगा है गुण संधि दोस्तों। ज्ञान धन उदय देखो कहां पे है, ऑप्शन नंबर यहां बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बेस पसंद है, बिल्कुल सही जवाब बनता है।
अगला अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि पुरुषोत्तम शब्द का संधि विच्छेद क्या है? पुरुष धन उत्तम, और इसमें भी गुण संधि लगा है दोस्तों। पुरुष धन उत्तम आपको ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दिया, यानी कि अपना टाइम आएगा, बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि विक्रमादित्य शब्द का संधि विच्छेद क्या है? विक्रम धन आदित्य, और इसमें लगा है दीर्घ संधि दोस्तों, विक्रम धन आदित्य। यहाँ ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दिया, यानी कि अपना टाइम आएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर। सॉरी अपना टाइम नहीं ना, बी फॉर बेबी को बेस पसंद है दोस्तों। अगला प्रश्न है कि उनायक शब्द का संधि विच्छेद क्या है? उत धन नायक। जब भी पंचमाक्षर दिखाई दे तो समझ जाओ कि प्रथम वर्ण पंचमाक्षर बना, हमने व्यंजन संधि में पढ़ा हुआ था। उत धन नायक, उत के नीचे हलंत मतलब त के नीचे हलंत, सिफर का टप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि व्याकुल शब्द का संधि विच्छेद क्या है? विधन आकुल। देखो यहाँ पे शुरू में ही व है, आधा व, और उसके बाद य की मात्रा लगी है, और ये हमने यण संधि में नियम पढ़ा था कि उ के साथ जब अ या आ मिलाते हो तो यण संधि हो जाता है। तो देखोगे we plus Akul option number A पे दिखाई दे रहा है, यानी कि अपना टाइम आएगा, बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे कि नायक शब्द का संधि विच्छेद क्या है? नई प्लस अक, और इसमें लगा है आयादि संधि दोस्तों। नई प्लस अक आपको ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई देता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, बेबी को बेस पसंद है। अगला प्रश्न है कि जगदानंद शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? जगत प्लस आनंद, इसमें लगा है व्यंजन संधि, प्रथम वर्ण का तृतीय में बदलाव हो जाता है, जगत धन आनंद, जो कि ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है। अपना टाइम आएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि महाशय शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो महाधन आशय, महाधन आशय से महाशय बना है, और इसमें दोस्तों दीर्घ संधि लगी हुई है। तो देखो महाधन आशय कहाँ दिखाई दे रहा है दोस्तों? महाधन आशय ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दिया, यानी कि बेबी को बेस्ट पसंद है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि मनोहर शब्द का संधि विच्छेद क्या है? मनः धन हर, और इसमें लगा है विसर्ग संधि। मनः धन हर दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बेस पसंद है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, कमलेश शब्द का संधि विच्छेद क्या है? कमल धन ईश, कमल धन ईश, और इसमें लगा है दोस्तों गुण संधि। कमल धन ईश ऑप्शन नंबर डी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो, यदि मेरी पढ़ाई आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, अपने दोस्तों तक पहुंचाओ कि एक बेहतरीन कंटेंट वाला प्लेटफॉर्म मिल गया है, यहां से हम लोग भाषा विषय को जबरदस्त तैयारी कर सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। प्रश्न है कि संवत शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? ऊपर चंद्र, ऊपर अनुस्वार दिखाई दे रहा है तो म चाहिए आपको ऑप्शन में से, सम प्लस वत, सम धन वत आपको ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बेस्ट पसंद है दोस्तों, करेक्ट आंसर बन जाता है। अगला प्रश्न है आपके सामने कि सदाचार शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो सतधन आचार, प्रथम वर्ण का तृतीय में बदलाव व्यंजन में हमने पढ़ा था, सतधन आचार ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि सिफर का टप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि परीक्षा शब्द का संधि विच्छेद क्या है? परिधन इच्छा, परिधन इच्छा, और इसमें लगा हुआ है दीर्घ संधि दोस्तों, परिधन इच्छा, परि में र में जो मात्रा लगी है ई की वो बड़ी होगी, इच्छा में ई में मात्रा बड़ी होगी, तो परिधन इच्छा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, सही जवाब है दोस्तों।
अगला प्रश्न है हताहत शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? तो इसका हताहत का संधि विच्छेद होता है हत प्लस आहत, और इसमें लगा हुआ दीर्घ संधि, हत धन आहत दोस्तों ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बेस पसंद है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि निस्तार शब्द का संधि विच्छेद क्या है? देखो जब भी आधा स, चाहे वो मूर्धा हो, तालु हो, दंत हो, अगर आधा स का योग दिखाई दे आपको शब्द में तो समझ जाओ कि विसर्ग संधि लगा हुआ है दोस्तों, विसर्ग संधि। और ये आधा स चाहे मूर्धा हो, तालु हो, दंत हो, विसर्ग की जगह पे आता है। तो निस्तार का संधि विच्छेद होगा निधन तार, जो कि ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहे हैं, यानी कि सिफर का टप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे सिर्फ आपके लिए दोस्तों की अन्याय शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो सबसे पहले न्याय का संधि विच्छेद कर लो। न्याय का संधि विच्छेद होता है नी प्लस आय, क्योंकि यहाँ पे देखो आकार की मात्रा लगी हुई य के साथ, और यह आता है ई प्लस अ के योग में, ई प्लस अ के योग में। तो ई के लिए य लगा दिया आपने, आकार के लिए आ लगा दिया, यानी कि नी प्लस आय, और उसमें जोड़ दो अ, तो इसमें तीन मिलेगा आपको, अ प्लस नी प्लस आय, अ प्लस नी प्लस आय दोस्तों तीन मिलेगा। न्याय का ये वाला संधि विच्छेद हो गया नी प्लस आय, और अ अलग से जुटा हुआ है तो अ लगा दो इसमें, तो नी अ प्लस नी प्लस आय सही संधि विच्छेद हो जाता है दोस्तों अन्याय का, जो कि ऑप्शन नंबर सी पे बैठा है, यानी कि सिफर कटप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपके सामने आपकी स्क्रीन पे कि उच्चारण शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो उच्चारण शब्द का दोस्तों सही संधि विच्छेद है उत्धन चारण। उत्धन चारण से बनता है उच्चारण, जो कि ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे नियम लगा है व्यंजन संधि का। अगला प्रश्न है कि सज्जन शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? तो सतधन जन, सतधन जन से बना है सज्जन, जो कि ऑप्शन नंबर डी पे दिखाई दे रहा है। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पे कि तपोबल का शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तपह धन बल, और इसमें लगा विसर्ग संधि, तपह धन बल से बना है दोस्तों तपोबल, option number A correct answer बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि राजेंद्र शब्द का संधि विच्छेद क्या है? अब इसमें विद्यार्थी गच्चा खा जाते हैं दोस्तों, और ये फंसाने वाला प्रश्न है, आप ढूंढ करके आओगे राजधन इंद्र और वो हो जाएगा गलत। याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला चीज आपके लिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि राजेंद्र का जो संधि विच्छेद होता है वो होता है राजा धन इंद्र। याद रखना राजा धन इंद्र, ना कि राजधन इंद्र। एक के साथ मत जाना, जाना राजा धन इंद्र, यानी कि option number C correct answer बनता है, सिफर कटप्पा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि महेश शब्द का संधि विच्छेद क्या है? महाधन ईश, तो बनता है महेश, महाधन ईश ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है दोस्तों, यानी कि सिफर कटप्पा फिर से सही जवाब। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि रविंद्र शब्द का संधि विच्छेद क्या है? रवि धन इंद्र। रवि में जो मात्रा है ई की वो छोटी से होगी और ई की भी जो मात्रा होगी वो छोटी से होगी, दोनों छोटी छोटी। रवि धन इंद्र यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, यानी कि अपना टाइम आएगा, बिल्कुल सही जवाब बन जाता है दोस्तों। अगला प्रश्न है मनवंतर शब्द का संधि विच्छेद, मनुधन अंतर, मनुधन अंतर से बनता है दोस्तों मनवंतर, और इसमें यण संधि लगा हुआ है क्योंकि हमने पढ़ा है व य और र के पहले अगर आधा वर्ण आ जाए तो हो जाती है यण संधि।
तो मनुधन अंतर यहाँ ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि षड दर्शन शब्द का संधि विच्छेद क्या है? यहाँ पे देखो तृतीय वर्ण दिखाई दे रहा है और ये तृतीय वर्ण आता है दोस्तों प्रथम वर्ण के जगह पे, यानी कि सट धन दर्शन। सट धन दर्शन ट के नीचे हलंत होना चाहिए दोस्तों, और ये ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि षड दर्शन के लिए सट प्लस दर्शन करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है जगदम्बा शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? तो देखो यहाँ पे तृतीय वर्ण द दिखाई दे रहा है, तो जगत धन अंबा और त के नीचे हलंत होना चाहिए। जगत धन अंबा ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बेस्ट पसंद है, बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न है कि नयन शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? तो जवाब है ने प्लस अन, और इसमें लगा हुआ है अयादि संधि, ने प्लस अन ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दिया। अगला प्रश्न है कि वर्ण के आधार पर संधि के कितने भेद है? चाहे संधि का भेद पूछे चाहे वर्ण के आधार पर पूछे दोस्तों, तीन ही याद रखोगे, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, यानी कि यहाँ पे तीन ऑप्शन नंबर बी पर बैठा है, तो बेबी को बेस्ट पसंद है, बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि विद्यालय शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? विद्याधन आलय, और इसमें लगा हुआ दीर्घ संधि, विद्याधन आलय यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बिल्कुल बेस पसंद है। अगला प्रश्न है कि निश्चय शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसमें लगा विसर्ग संधि, निह प्लस चय, निह प्लस चय यहाँ ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, यानी कि अपना टाइम आएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है कि जगन्नाथ शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो देखो बीच में न दिखाई दे रहा है, प्रथम वर्ण का अंतिम वर्ण में बदलाव हमने व्यंजन संधि में पढ़ा था, यानी कि जगत धन नाथ, जगत धन नाथ से बना है दोस्तों जगन्नाथ, जो कि ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, तो अपना टाइम आएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर। फिर से मैं आप सबसे कह दूं कि यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और जितने भी आपके जान पहचान वाले हैं उन तक चैनल को पहुंचवा दो, बताओ कि बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट आया हुआ है यूट्यूब पे। आगे है कि उद्घाटन शब्द का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? तो उत धन घाटन, उत धन घाटन से बनता है उद्घाटन, त के नीचे हलंत होना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि सी फॉर कटप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि वार्तालाप शब्द में संधि विच्छेद क्या है? देखो जब भी ऊपर एफ दिखाई दे तो यहाँ पे नियम काम कर जाएगा, दो विसर्ग का भी होता है और यहाँ पे ये वृद्धि संधि का भी होता है, माफ करो वृद्धि कह दिया मैंने, गुण संधि का भी होता है। तो ध्यान से सुनोगे मेरे भाई, वार्तालाप में होता है वार्ताधन आलाप, वार्ताधन आलाप, और इसमें जो नियम काम करता है मेरे भाई, इसमें नियम काम करता है आपका वार्ताधन आलाप। अब इसमें वार्तालाप में ना तो काम कर रहा है नियम गुण संधि का, ना ही विसर्ग संधि का, इसमें नियम काम कर रहा है आपका दीर्घ संधि का, वार्ताधन आलाप। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाता है, बेबी को बेस्ट पसंद है। अगला प्रश्न है कि निश्चल शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो निश्चल का संधि विच्छेद होता है निह प्लस चल, बीच में कोई भी शब्द दिखाई दे, चाहे तालु हो, दंत हो, मूर्धा हो, आप मान लेना कि विसर्ग संधि है, विसर्ग ढूंढ लेना, निह प्लस चल बराबर निश्चल हो जाएगा।
अपना टाइम आएगा, सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न है कि अन्वेषण शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो अनुधन एषण। देखो वह के पहले आधा वर्ण का दिखाई देना यण संधि का उदाहरण होता है, तो अनुधन एषण ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि सिफर कटप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं दोस्तों? तो दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को संधि कहा जाता है। संधि का सीधा सीधा उठा करके परिभाषा आपके सामने रख दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न है कि षण्मास शब्द का संधि विच्छेद क्या है? षण्मास में देखो अड़ जो अंतिम वर्ण है इसके जगह पे ट आएगा प्रथम वर्ण, और उसके नीचे हलंत होना चाहिए, तो षट धन मास बराबर षण्मास, option number C correct answer बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर सिर्फ आपके लिए कि अ और ई बराबर ए हो जाता है, ये स्वर संधि के किस भेद को व्यक्त करता है? तो ए की अगर मात्रा लिखो तो ऊपर ऐसे एकले लिखते हो, और हमने पढ़ा था ये हमने गुण संधि में, तो ये गुण संधि का उदाहरण दोस्तों जो कि ऑप्शन नंबर बी पर बैठा है, तो बेबी को बेस पसंद है, सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि ऋग्वेद शब्द का संधि विच्छेद क्या है? देखो बीच में ग बैठा हुआ है और ग आता है प्रथम वर्ण के जगह पे, यानी कि ग का प्रथम वर्ण क होता है, क के नीचे हलंत ढूंढ लो, तो ऋक प्लस वेद बराबर हो जाता है ऋग्वेद। यहाँ option number A correct answer बनता है, अपना टाइम आएगा। अगला प्रश्न है कि नाविक शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो नौ धन इक, और इसमें लगा है आयादि संधि, नौ धन इक बराबर हो जाता है नाविक दोस्तों, जो कि ऑप्शन नंबर सी पे बैठा है, सी फॉर कटप्पा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है कि अभिधन उदय की संधि विच्छेद क्या है, सॉरी की संधि क्या है? तो अभिधन उदय में लग जाएगा जो संधि वो हो जाएगा अभ्युदय, अभ्युदय ई प्लस उ मिलके यू हो जाता है, तो अभ्युदय जो कि ऑप्शन नंबर ए पे है बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न है कि निर्धन शब्द में निर्धन में कौन सी संधि है? तो निह प्लस धन, इसमें विसर्ग संधि है, निह प्लस धन बराबर हो जाता है निर्धन, और इसमें लगा है विसर्ग संधि जो कि सी वाले ऑप्शन पे बैठा है दोस्तों, तो सी फॉर कटप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे सिर्फ आपके लिए दोस्तों कि कौन से शब्द में व्यंजन संधि है, कौन से शब्द में व्यंजन संधि है? तो देखो तोड़ो, देव प्लस ऋषि बराबर हो जाता है देवर्षि, देव प्लस ऋषि दोनों तरफ यहाँ पे स्वर स्वर मिला है तो ये तो नहीं हुआ, इसको खत्म करो। इसके बाद है जानकेश, जानकी प्लस ईश, जानकी प्लस ईश से बना है जानकेश, तो इसमें भी दोनों के तरफ स्वर है तो ये भी नहीं होगा। इसके बाद है वागीश, देखो बीच में तीसरा वर्ण है तो वाक धन ईश बराबर होता है वागीश, एक तरफ व्यंजन और दूसरे तरफ स्वर, और व्यंजन स्वर के योग से जो संधि बनता है उसको बोलते हैं व्यंजन संधि, तो ये करेक्ट आंसर बन जाता है। कवि को देखो तो कवि धन ईश होता है, दोनों तरफ स्वर लगा हुआ है तो ये स्वर संधि का उदाहरण है, यानी कि सिफर कटप्पा बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न है पंज प्लस शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसमें विद्यार्थी गच्चा खाएंगे, समझो विद्यार्थी खा जाएंगे गच्चा, वो ढूंढेंगे पंच प्लस आप, क्योंकि यहाँ तीसरा वर्ण है तो च ढूंढ लो। देखो मेरे दोस्त च के नीचे हलंत नहीं है, हलंत होता तब प्रथम का तृतीय वर्ण में बदलाव हो जाता, इसमें लगा हुआ दीर्घ संधि पंच, पंज प्लस आब, यहाँ देखो पहला वाला पंज धन आब, पंज मतलब होता है पांच, अरबी का शब्द है पंज मतलब होता है पांच, और आब मतलब होता है नदी, पांच नदियों का संगम जहां पे वो है पंजाब दोस्तों। तो यहां से ऑप्शन नंबर ए याद रखना कि पंजाब में पंज प्लस आब होता है, दीर्घ संधि लगी होती होती है।
अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पे कि भानुदय शब्द में कौन सी संधि है? तो भानुधन उदय, दीर्घ संधि है दोस्तों। उ जब बड़ी उ की मात्रा दिखाई दे दे तो समझ जाना कि दीर्घ संधि है। बेबी को बेस पसंद है, सही जवाब बनता है। आगे के सन्मार्ग में कौन सी संधि है? देखो बीच में आधा व्यंजन दिखाई दे रहा है, व्यंजन वर्ण, तो जब भी बीच में आधा व्यंजन वर्ण वो भी अंतिम वाला दिखाई दे तो समझ जाना कि व्यंजन संधि है दोस्तों। सत प्लस मार्ग बराबर होता है सन्मार्ग, यानी कि यह व्यंजन संधि। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट जाता है। अगला प्रश्न है कि नयन में कौन सी संधि है? ने प्लस अन से बनता है नयन। बीच में मैंने कहा था य व दिखाई दे तो अयादि संधि हो जाता है। अयादि संधि दोस्तों ऑप्शन नंबर डी पे दिखाई दे रहा है। अगला प्रश्न है कि नायक शब्द में कौन सी संधि है? नायक की बात करते हैं तो देखो फिर बीच में यह दिखाई दे दिया, बीच में य और वह दिखाई दे तो अयादि संधि का उदाहरण होता है दोस्तों। अयादि संधि ऑप्शन नंबर ए पर बैठा है, यानी कि अपना टाइम आएगा। अगला प्रश्न है कि जगन्नाथ शब्द में सही संधि क्या है? जगन्नाथ, जगत धननाथ। मैंने क्या कहा था मेरे दोस्तों कि अगर व्यंजन वर्ण अर्ध दिखाई दे तो व्यंजन संधि ही होगा। व्यंजन संधि सी पर बैठा है, यानी कि सिफर कटप्पा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि किस शब्द में व्यंजन संधि है? व्यंजन संधि मेरे भाई देखो पहले में आधा वर्ण बैठा हुआ व्यंजन, तो यही हो गया व्यंजन संधि। बाकी मिला लो परोपकार, परधन उपकार, परधन उपकार से बनता है परोपकार, इसमें लगा हुआ है मेरे भाई गुण संधि। उसके बाद विद्यालय विद्याधन आलय दीर्घ संधि, इसके बाद इत्यादि इति धन आदि, इसमें लगा हुआ है यण संधि। यानी कि पूछा गया था व्यंजन संधि जो कि ऑप्शन नंबर ए पे, यानी कि अपना टाइम आएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर दोस्तों। फिर से मैं आप सबसे कह दूं कि यदि वीडियो पसंद आ रहा तो वीडियो को जरूर लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आपके जान पहचान के जितने विद्यार्थी उन तक वीडियो को पहुंचाओ और बताओ कि यूट्यूब पे जबरदस्त कंटेंट आया हुआ है। आगे की मनोभाव शब्द का संधि विच्छेद क्या है? मनः धन भाव, और इसमें लगा विसर्ग संधि। मनः धन भाव दोस्तों ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है। अगला प्रश्न है कि शयन शब्द में कौन सी संधि है? से प्लस अन, और इसमें से प्लस अन जो है मेरे भाई बीच में य और वह दिखाई देता है तो अयादि संधि का उदाहरण होता है। अयादि संधि ऑप्शन नंबर डी पे बैठा है, यानी कि दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे कि अत्यावश्यक शब्द का संधि विच्छेद क्या है? अतिधन आवश्यक, अत्यावश्यक बना है अतिधन आवश्यक से, और ये दोस्तों दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर डी पे, यानी कि दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि नमस्ते का संधि विच्छेद क्या है? नमः प्लस ते, नमः प्लस त में लगा है विसर्ग संधि दोस्तों, और ये बनता है नमस्ते, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब बनता है। अगला प्रश्न है कि पुनर्जन्म शब्द का संधि विच्छेद क्या है? इसमें भी विसर्ग संधि लगा है दोस्तों, पुनर्धर जन्म, पुनर्धर जन्म बराबर पुनर्जन्म, पुनर्धन जन्म ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि सिफर का टप्पा करेक्ट आंसर बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि परमार शब्द का संधि विच्छेद क्या है? प्रधन मान, ये जो अड़ा है इसके जगह पे न आ जाएगा, प्रधन मान जो है आपका करेक्ट आंसर बन जाता है सिफर का टप्पा दोस्तों। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि दिगंबर शब्द का संधि विच्छेद क्या है? दिक धन अंबर होता है दिगंबर का संधि विच्छेद, दिक धन अंबर से बनता है दोस्तों दिगंबर, जो कि ऑप्शन नंबर बी पे बैठा है, बेबी को बेस पसंद है दोस्तों। अगला प्रश्न है कि स्वच्छ शब्द का संधि विच्छेद क्या है? सुधन अक्ष, स्वच्छ में सुधन अक्ष मिला है और इसमें लगा हुआ है यण संधि, सुधन अक्ष ऑप्शन नंबर ए पे दिखाई दे रहा है, यानी कि अपना टाइम आएगा करेक्ट आंसर।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि सद्भावना का संधि विच्छेद क्या है? सत्य धन भावना। दोस्तों अगर बीच में दिखाई दे दे तृतीय वर्ण या फिर पंचम तो समझ जाना कि प्रथम वर्ण से ही बना है, और ये सब नियम जो खेला है ये व्यंजन संधि में हुआ है। सत्य धन भावना त के नीचे हलंत होना चाहिए, यानी कि सिफर का टप्पा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है कि उच्चारण का संधि विच्छेद क्या है? तो उत धन चारण से बना है दोस्तों उच्चारण। उत धन चारण ऑप्शन नंबर सी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि सिफर का टप्पा बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे कि उपर्युक्त का संधि विच्छेद क्या है? ऊपरी धन उक्त, उपर्युक्त बना है ऊपरी धन उक्त से, और ये ऊपरी धन उक्त दोस्तों ऑप्शन नंबर बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बेस्ट पसंद है, सही जवाब बन जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि स्वर संधि के कितने भेद है? देखो संधि का पूछे तो तीन याद रखना और स्वर का पूछे तो पांच, संधि का तीन और स्वर का पांच। दोस्तों स्वर में आ जाता है दीर्घ गुण वृद्धि यण आयादि, दीर्घ गुण वृद्धि यण आयादि। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर बनता है, अपना टाइम आएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि लगी है? अभिधन उदय से बना अभ्युदय। यहाँ पे देखो य के पहले अर्धवर्ण है, मैंने कहा था य व र के पहले अर्धवर्ण हो तो यण संधि हो जाता है दोस्तों, यानी कि अपना टाइम आएगा, करेक्ट आंसर बनता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि उद्योग शब्द में कौन सी संधि है? देखो यहां भी अगर देखोगे तो लिखा है उत धन योग, उत धन योग, और यहाँ पे आप गच्चा खा जाओगे कि सर य के पहले तो द लगा हुआ है तो हम ले लेते हैं यण संधि, लेकिन यहाँ पे जो नियम काम कर रहा है दोस्तों वो व्यंजन संधि का नियम काम कर रहा है। उत धन योग बराबर होता है उद्योग, प्रथम का तृतीय में बदलाव। यहाँ पे गच्चा मत खाना, ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना, अपना टाइम आएगा। लास्ट स्लाइड फिर से मैं कह दूं आप सबसे कि यदि वीडियो पसंद आ रहा तो प्लीज लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और आपके जान पहचान के जितने सारे विद्यार्थी हैं उन तक की बेस्ट से बेस्ट कंटेंट्स को पहुंचाओ। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन की अतएव का संधि विच्छेद क्या है? अतः धन एव बराबर होता है अतएव, अतः धन एव ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी पे दिखाई दे रहा है, यानी कि बेबी को बेस्ट पसंद है। लास्ट प्रश्न की जब भी का संधि विच्छेद क्या है दोस्तों? तो जब प्लस भी बराबर होता है जब भी, जब प्लस भी बराबर होता है जब भी, जब प्लस ही बराबर जब भी, यानी कि डी फॉर दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। तो यहाँ पे हमने शानदार लाजवाब जबरदस्त नब्बे प्रश्नों का प्रैक्टिस किया। उम्मीद है कि आपको सेशन अच्छा लगा होगा। आप बस प्रैक्टिस करते रहो और पेपर में भर भर के नंबर लाओ। चलो thank you so much, bye, take care दोस्तों।